नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। मुख्यमंत्री ने सोमवार को बुलाई अधिकारियों की बैठक। Jharkhand के मुख्यमंत्री hemant Soren ने सोमवार को अपने अधिकारियों की अहम बैठक बुलाई है। इस बैठक में सभी विभागों में बजट की तुलना में खर्च की स्थिति का वह जायजा लेंगे। बता दें, सभी विभागों के अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव और सचिव को पत्र लिखकर बैठक में आने का निर्देश दिया गया है। मुख्यमंत्री hemant Soren द्वारा बुलाई गई बैठक में सात बिंदुओं पर विभागवार समीक्षा होगी, जिसमें सबसे अहम मुद्दा है बजट के विरुद्ध खर्च की गई राशि का विवरण। बता दें, सभी विभागों के प्रमुख बताएंगे कि योजना बजट के विरुद्ध निर्गत स्वीकृति आदेश, आवंटन आदेश और व्यय की स्थिति क्या है। इस बैठक की तैयारी को लेकर रविवार को भी अधिसंख्य विभाग खुले रहे और कर्मियों ने रिपोर्ट तैयार की ताकि बैठक में विभागीय प्रमुख को जवाब देने में कठिनाई न हो। मौसम विभाग के अनुसार फरवरी के पहले सप्ताह में Jharkhand में मौसम का मिजाज फिर से बदलने वाला है। बता दें, कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में हो रही बर्फबारी के कारण जहां राज्य में शीतलहर जारी है, वहीं दो फरवरी से राजस्थान के रास्ते विक्षोभ आ रहे हैं, बारिश की संभावना बढ़ गई है। दूसरी ओर Jharkhand समेत बिहार और पश्चिम बंगाल में जनवरी माह में अच्छी बारिश हुई है। बता दें, मौसम विभाग के मुताबिक राजस्थान के रास्ते आ रहे विक्षोभ का असर Jharkhand में भी दिखेगा। दो फरवरी को दोपहर बाद बादल छाए रहने की संभावना है। वहीं अगले दिन तीन फरवरी को Jharkhand समेत बिहार और पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्सों में बारिश हो सकती है। Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा अंतिम चरण में नियमावली। Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा में शामिल होना चाहते हैं तो इसके लिए तैयार रहिए। यह परीक्षा शीघ्र हो सकती है, क्योंकि Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा नियमावली में हो रहे संशोधन पर कार्मिक विभाग की स्वीकृति मिल चुकी है। अब इस पर कैबिनेट की स्वीकृति ली जाएगी। कैबिनेट की अगली बैठक में यह प्रस्ताव रखा जा सकता है। बता दें, संशोधित नियमावली में जेटेट की मान्यता आजीवन किया जा रहा है। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के निर्देश पर किए जा रहे इस संशोधन के तहत यदि कोई अभ्यर्थी यह परीक्षा उत्तीर्ण करता है तो उसके प्रमाण पत्र की मान्यता सात वर्ष की बजाय अब आजीवन होगी। संशोधित नियमावली में परीक्षा के पैटर्न में भी बदलाव किए जा रहे हैं। Jharkhand के सभी जेलों में छापेमारी से हड़कंप। Jharkhand में बढ़ते अपराध पर मुख्यमंत्री hemant Soren की सख्ती और मुख्य सचिव सुखदेव सिंह के आदेश के बाद सभी जेलों में छापेमारी शुरू की गई है। बता दें, जेल में कुख्यातों के सेल खंगाले जा रहे हैं। अब तक कहीं से भी कोई आपत्तिजनक वस्तु मिलने की सूचना नहीं है। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने शनिवार की शाम सभी जिलों के एसपी और उपायुक्तों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से बात कर अपराधियों के खिलाफ संयुक्त रूप से अभियान चलाने का निर्देश दिया था। इसमें जेल पर नियंत्रण, अपराधियों के खिलाफ क्राइम कंट्रोल एक्ट के तहत कार्रवाई, संवेदनशील कांडों का शीघ्र निष्पादन भी शामिल था।
Jharkhand के वकील एक फरवरी को न्यायिक कार्य नहीं करेंगे। Jharkhand हाई कोर्ट के अधिवक्ता हजारीबाग में हुए जानलेवा हमले से राज्य के वकीलों में रोष है। बता दें, इस घटना के बाद Jharkhand राज्य बार काउंसिल ने रविवार को आपात बैठक की। बैठक में एक फरवरी को न्यायिक कार्य नहीं करने का निर्णय लिया गया। इस दिन किसी भी अदालत में अधिवक्ता न्यायिक कार्य नहीं करेंगे। इसके अलावा वकील काला बिला लगाएंगे और अधिवक्ता सुरक्षा कानून लागू करने की मांग करेंगे। बता दें, बार काउंसिल के सचिव राजेश पांडे ने बैठक की जानकारी सभी जिलों के बार संघों को भी भेज दिया है और इसका पालन करने का निर्देश दिया है। गुमला के युवक की मौत, उत्पाद विभाग के दरोगा पर आरोप। गुमला शहर के शांति नगर निवासी देवीचरण साहू के पुत्र आदित्य साहू 22 वर्षीय की मौत बेड़ो थाना के गढ़गांव के समीप रविवार को हो गई। बता दें, पुलिस इसे एक्सीडेंट मान रही है क्योंकि घटनास्थल पर शव के साथ दुर्घटनाग्रस्त गाड़ी मिली है, जबकि परिजनों ने सत्यम की हत्या की आशंका व्यक्त की है। परिजनों ने गुमला उत्पाद विभाग के दरोगा सोनू साहू पर रंगदारी नहीं देने पर हत्या करने का आरोप लगाया है। बता दें, परिजन व ग्रामीण दोषी दरोगा के खिलाफ कार्रवाई की मांग को लेकर दो घंटे तक टावर चौक गुमला के समीप नेशनल हाईवे जाम भी किया है। चंदवा सीएचसी की महिला डॉक्टर अपहरण मामले का पुलिस ने किया खुलासा। लातेहार जिला पुलिस ने चंदवा स्थित सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र की महिला चिकित्सा डॉक्टर नीलिमा कुमारी अपहरण कांड का उद्भेदन कर दिया है। बता दें, पुलिस ने इस कांड में आरोपी भागीरथी सेठी उर्फ सिमथ सेठी को गिरफ्तार किया है। आरोपी को Ranchi के धुरवा क्षेत्र से तकनीकी सेल की मदद से छापेमारी कर गिरफ्तारी किया गया। बता दें, पुलिस अधीक्षक अंजनी अंजन ने पत्रकारों को इस बात की जानकारी दी है। नक्सलियों को पहुंचाने जा रहे लेवी के रुपए के साथ लातेहार में दो गिरफ्तार। लातेहार जिला के महुआडांड़ से भाकपा माओवादी संगठन के लिए लेवी के एक लाख सत्तर हजार रुपये नक्सलियों को देने जा रहे दो लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। बता दें, इस संबंध में महुआडांड़ डीएसपी राजेश कुजूर ने बताया कि ये दोनों ग्राम बोहटा से भाकपा माओवादी संगठन के लेवी का पैसे लेकर बाइक से महुआडांड़ होते हुए छत्तीसगढ़ की ओर जा रहे थे। सूचना पर त्वरित कार्रवाई करते हुए एसपी लातेहार के आदेशानुसार महुआडांड़ थाना प्रभारी आशुतोष यादव द्वारा टीम गठित कर छापेमारी अभियान के तहत महुआडांड़ बिरसा चौक स्थित आईआरबी पुलिस कैंप के सामने दोपहर को बैरियर लगाकर गहन वाहन चेकिंग अभियान में पकड़ा गया। पेड़ काटने के विरोध में नाराज ग्रामीण पहुंचे खूंटी थाना। खूंटी शहर से सटे टोडंग केल बगीचे में पेड़ काटने के विवाद को लेकर रविवार को काफी संख्या में ग्रामीण खूंटी थाना पहुंचे। बता दें, लाठी डंडे से लैस होकर थाना पहुंचे ग्रामीण पेड़ काटने का भरपूर विरोध कर रहे थे। वे पुलिस से पेड़ काटने पर रोक लगाने की मांग कर रहे थे। ग्रामीणों का कहना था कि एक ओर सरकार पेड़ लगाओ पेड़ बचाओ का नारा देती है और वहीं दूसरी ओर काफ़ी संख्या में पेड़ भी काटे जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि टोडंग केल बगीचा का सार्वजनिक प्रयोग किया जाता है, किसी भी परिस्थिति में पेड़ नहीं काटने दिया जाएगा।
Jharkhand में कोरोना के 733 नए केस मिले हैं, जबकि उन्नीस सौ इक्यासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या चौंसठ सौ अंठानवे है। भारत में एक लाख संतानवे हज़ार तीस नए केस मिले हैं, जबकि दो लाख अड़तालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस मरीज स्वस्थ भी हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या अठारह लाख उनतीस हज़ार दो सौ पच्चीस है।